Hello friends, cooking food with renu's में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं साबूदाने के बड़े बनाऊंगी। ये व्रत के लिए हम बना रहे हैं। तो सबसे पहले मैंने मूंगफली के दाने लिए हैं और मिर्च ली है, इनको अच्छे से मैं पीस लूँगी। साबूदाने को मैंने दो से तीन घंटे के लिए अच्छे से गला दिया था, इससे ये अच्छे से गल गया है, अच्छा नरम हो गया है। और इसके बाद जो मूंगफली और मिर्च पीसी थी उसको साबूदाने में डाल दिया है। और इसके बाद मैंने सेंधा नमक डाला है, मिर्च डाली है, धनिया पाउडर डाला है और आलू को बॉईल कर लिया था और आलू डाले हैं। इनको अच्छे से मैश कर लूँगी। अच्छे से हमको इनको पतला करके मैश करने के बाद हम इसका डो बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं जैसे कर रही हूँ वैसे ही करना है। इसका मैं अच्छे से डो बनाने के बाद इसकी छोटी-छोटी पतली-पतली टिक्की बना लूँगी। दोनों हाथों की मदद से इसको हमको ज़्यादा मोटा भी नहीं करना है और मीडियम इसको रखना है, ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। और फ्रेंड्स, इसमें हमको साबूदाने की मात्रा थोड़ी कम ही रखनी है। यदि हम साबूदाना ज़्यादा ले लेंगे तो ये, इसकी टिक्की जो है वो सही से बन नहीं पाएगी और कढ़ाई में तलते टाइम वो अच्छे से बन नहीं पाएगी, फैल जाएगी। इसी तरह मैंने सारी टिक्की को पहले बना लिया है और ऑयल को गर्म करने के बाद इसको तल लूँगी। पहले हमको हाई फ्लेम पे रखना है, इसके बाद मीडियम फ्लेम कर देंगे जिससे अच्छे से अंदर तक सिक जाएंगी। अच्छे से उलट पुलट करके इनको ब्राउन होने तक हम सेकेंगे। इसी तरह मैं सारी टिक्कियों को सेक लूँगी और दही के साथ हम इसको सर्व करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छी बनी है, कितनी सॉफ्ट है और खाने में बहुत टेस्टी है।